तो वेल गाइस, आज है 30 सितंबर और आज रात साढ़े ग्यारह बजे xempire की mining क्लोज हो जाएगी। और बहुत सारे लोग यही कह रहे हैं कि 30 सितंबर को xempire की लिस्टिंग होने वाली है, तो इस पर भी हम लोग चर्चा करने वाले हैं। साथ में सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन 0.5 टोन का यहाँ पर ट्रांजैक्शन, क्या यह करना कंपलसरी है या नहीं, या इसका कोई और जो है अल्टरनेटिव है, क्या हमें पे करना ही पड़ेगा या नहीं। इस वीडियो में मैं ये भी बताने वाला हूँ कि किसको पे करना चाहिए किसको नहीं। साथ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ airdrop criteria क्या होने वाली है, यानी किस बेस पे आपको airdrop दिया जाएगा, क्या क्या टास्क आपको करना है, कितना लेवल आपका रहेगा तो आप एलिजिबल हैं या नहीं एलिजिबल हैं। साथ में इसकी टोटल सप्लाई कितना है, कितना airdrop के लिए दिया जाएगा, क्या इसकी प्राइस हो सकती है, मतलब फुल इन्फॉर्मेशन के साथ यह वीडियो होने वाली है। xempire पे शायद मेरी यह दूसरी वीडियो है और मैंने इस पे ज़्यादा वीडियो नहीं बनाया हुआ है, इसके पीछे कई सारे रीजन है। तो चलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक देखिएगा, क्योंकि लास्ट दिन बचा हुआ है, तो जो भी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल रही है उसको देखिए और कोई भी मिस्टेक आपको नहीं करना है। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट Crypto Wala Dost डीएमसी। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं एक लाइक एक कमेंट के साथ। सबसे पहले मैं आपसे यही कहूंगा कि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अपडेट के लिए मेरे टेलीग्राम ग्रुप Crypto Wala Dost को जरूर से जरूर ज्वाइन करें। यहाँ पर रियल टाइम में आपको काफ़ी अपडेट मिलती रहती है। मैं आपको एक और mining रिकमेंड करना चाहूँगा, NotPixel, जो कि नाट के द्वारा बैक है, ऑफिशियली उसी के द्वारा जो है बैक किया जा रहा है, फंडेड किया जा रहा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप जाकर के ज्वाइन कर लीजिएगा। सबसे पहले देखिए कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। अभी मेरा देखिए यहाँ पर क्या है, profit per hour coin per hour जो है 44.1 है और लेवल यहाँ पर मेरा 4 है और इस लेवल को मैंने आज ही इंक्रीज किया 4। 4 क्यों इंक्रीज किया? क्योंकि ये मैंडेटरी है। xempire airdrop update last date जो है 30 सितंबर है। एलिजिबिलिटी criteria क्या है, make a ton transaction 0.5 का आपको ton transaction करना है। अब ध्यान रहे कितने लोगों को करना है कितने लोगों को नहीं, आगे मैं आपको बताऊंगा। और मिनिमम जो है 4 लेवल तक आपको रीच करना है। या ड्रॉप criteria क्या होने वाली है, coins per hour, coin balance, number of invite, और आपने किसको इनवाइट किया है वह कितना काम किया है यह भी डिटरमाइन करेगा। खुद इनके जो है टेलीग्राम में लिखा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि ऑफिशियली इनका जो airdrop criteria ऑलरेडी इन लोगों ने मेंशन किया हुआ है। सबसे पहले वैलेट कनेक्ट कराना, प्रॉफिट पर आवर और फ्रेंड, यह इंपॉर्टेंट है। लेकिन सिर्फ यही नहीं उसमें रोल निभाएगा, और भी चीज़ें होंगी। यह बस एक तरीके से की फैक्टर है क्योंकि यह इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देख सकते हैं कि इन लोगों ने लिखा हुआ है नंबर ऑफ फ्रेंड, और यह भी लिखा हुआ है कि क्वालिटी ऑफ फ्रेंड, यानी कि आपकी फ्रेंड की क्वालिटी क्या है, उसने कितना टास्क किया है। मतलब मैं किसी को रेफर कर रहा हूँ, वो ज़्यादा काम कर रहा है, मैं कम काम कर रहा हूँ, तो अभी मुझे एक अच्छा airdrop मिलेगा। लेकिन मैंने यहाँ पर कोई भी रेफरल वगैरह नहीं किया हुआ है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि there will be a other criteria that we will consider but not disclose, यानी कि ये लोग अभी उस criteria को डिस्क्लोज नहीं किए हुए हैं। कुछ criteria इन लोगों ने हिडन रखा हुआ है क्योंकि कुछ भी हो सकता है airdrop में, इसलिए सारी criteria लोग नहीं बताते हैं, क्योंकि अपने हिसाब से थोड़ा अगर उनको करना पड़े फ्यूचर में तो उस चीज़ को लोग करें और इस हिसाब से airdrop भी दें, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें घटित होती हैं जैसे ही प्रोजेक्ट बड़ा होते जाता है। तो पहले से ही पूरी airdrop criteria यहाँ पर डिस्क्लोज नहीं की गई है, बट जो मैंने बताया वो मेन है।
और भी यहाँ पर हिस्सेदारी निभाएगा, जैसे हमने कितना वीडियो देखा है, वॉच किया है, सारी चीज़ें, ठीक है। कॉइन्स भी मायने रखेगी। अगर कोई 30 दिन तक लगातार इसमें जो काम नहीं किया होगा तो उसका कॉइन बर्न हो जाएगा। इस तो इनकी टोकनॉमिक्स की बात करें तो 690 बिलियन टोटल सप्लाई है। सोचिए 690 बिलियन बहुत ज़्यादा होता है, 690 बिलियन। और जो है 70% airdrop के लिए रखा जाएगा, जिसमें से माइनर और बाउचर वाले रहेंगे। 70% airdrop के लिए 690 बिलियन इसकी सप्लाई है और 30% जो है नेक्स्ट सीजन के लिए भी यहाँ पर रखा गया है। देख सकते हैं यहाँ पर new user and the next phase, जिसमें से यहाँ पर 30% airdrop उन लोगों के लिए दिया जाएगा। अभी फिलहाल बात करें तो यहाँ पर 70% airdrop के लिए और बाउचर में जो हम लोगों ने मिंट किया हुआ है उसके लिए रखा गया है। तो यहाँ पर प्राइस की बात करें कितनी एक्सपेक्टेड प्राइस हो सकती है, तो देखिए सबसे ज़्यादा मायने रखता है एफडीवी और इनका मार्केट कैप, कितने फंडिंग के साथ मार्केट में आ रहे हैं, क्या वैल्यूएशन हो रहा है। अभी हम लोगों ने जितना भी प्रोजेक्ट देखा हुआ है लगभग 800, 900, एक, एक बिलियन के आसपास, 700 मिलियन के आसपास ये आए हैं। तो इसकी प्राइस अगर इस हिसाब से हम लोग देखें तो 3 टाइम जीरो लगने वाला है, इतना आप लोग सोच लीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद जितना भी कॉइन रहेगा उसमें आप लोग मल्टीप्लाई कर लीजिएगा। अभी एक्सपेक्टेड प्राइस डॉक्स की तरह लगा हुआ नजर आएगा, ठीक है। इतना हमने देख लिया। अब चलते हैं भैया इस पे मेन पे कि क्या क्या airdrop criteria है। अब सबसे पहले देखिए यहाँ पर अगर आपको आपका लेवल 3 है तो उसको कैसे इंप्रूव करना है। इंप्रूव वाले ऑप्शन पर टैप करना है, ऑफिस वाले ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पर देखिए टास्क मैनेजर है, इस पर आप टैप करते रहिए, आपका कॉइन यहाँ से बर्न होगा और ऊपर आपका लेवल देखिए इंक्रीज होता हुआ जाएगा, देखिए, ठीक है। तो इसको मैंने अभी आज किया तो अभी आप देख सकते हैं कि लेवल 5, तो अभी आप लेवल वगैरह थोड़ा बहुत इंक्रीज कर लीजिए, बट यहाँ से आपका देख सकते हैं कि कॉइन डिक्रीज हो रहा है। कॉइन भी आपका मायने रखेगा कि आपके पास कितना कॉइन है। तो आपको जितना करना था अब कर लिया, आप बहुत ज़्यादा छटपटाने से कुछ नहीं होगा। बस हमें ये देखना है कि हम लोग जो है इसमें एलिजिबल हैं कि नहीं, और सबसे बड़ी बात है कि हमें कितना प्रॉफिट होगा, इसका भी मैं आपको डिस्कशन करने वाला हूं। तो इन तक देखिए, फ्रेंड की बात करें तो मैंने एक बार वीडियो बनाया हुआ था तो ज़्यादा फ्रेंड को मैंने रेफर नहीं किया और इस airdrop में मैंने बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया, क्योंकि मुझे पता था कि एक्सपेक्टेड जो इसकी प्रॉफिट होने वाली है बहुत ही कम होने वाली है, यूजर काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं, ठीक है। airdrop वाले सेक्शन पर टाइप करें यहाँ पर airdrop में, तो आप लोग देख सकते हैं कि फर्स्ट इनका criteria है कि भैया आपको जो है यहाँ पर वैलेट कनेक्ट कराना है। तो मैंने तो अपना वैलेट कनेक्ट कराया हुआ है, लेकिन मेक अ ton transaction, अब यहाँ पर आपको zero five, zero point five ton transaction करना है। Zero point five ton transaction करना पड़ेगा तभी आप एलिजिबल होंगे, अदरवाइज नहीं। 0.5 की बात करें तो लगभग तीन डॉलर के करीब चल जाएगा फीस वगैरह लेकर के। तो अब सबसे पहले आप लोग कैलकुलेशन कर लेना कि आपने इसमें कितना मेहनत किया हुआ है, कितना आपका प्रॉफिट पर आ रहा है, कितना जो है आपका कॉइन्स है, कितना लेवल है, ये सब सारी चीज़ें आप लोग देख लेना। अगर बढ़िया है, मेरा तो कुछ भी नहीं है, ठीक है, मेरा कुछ भी नहीं है और मैं इतना पे भी कर सकता हूँ क्योंकि मैं इससे ज़्यादा तो टोन में गिव कर देता हूँ। तो मैं अभी यहाँ पर पे करूँगा इसलिए कि आगे क्या क्या होता है वीडियो बनाने के लिए। मैं इससे कोई भी उम्मीद नहीं कर रहा क्योंकि मैंने कोई भी काम नहीं किया हुआ है। और इसकी एक्सपेक्टेड लिस्टिंग प्राइस मेरे समझ से डॉग्स कॉइन से थोड़ा कम ही होने वाली है।
इतना ही, ठीक है। तो आप लोग उसमें मल्टीप्लाई कर लेना कि आपका वैल्यूएशन कितना बन रहा है। अगर देखिए मेरे जितना लेवल है, अगर आपने फ्रेंड वगैरह को नहीं इनवाइट किया है तो मेरे समझ से यहाँ पर आपको बहुत ही कम प्रॉफिट होने वाला है, न के बराबर होने वाला है, ठीक है। लेकिन आप लोग देख लेना क्या है, तो आप लोग इसको ट्राई कर सकते हैं। वैसे अगर कि-, किसी airdrop से आपका प्रॉफिट हुआ हो तो थोड़ा बहुत यहाँ पर खर्चा करके ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि आजकल हम द-, हम लोग देख रहे हैं कि मोस्टली airdrop जो है इसी criteria पर आ रहे हैं कि 0.5 ton transaction करो सारे airdrop. ये बहुत सारे लोग अफवाह फैला रहे हैं कि इसकी लिस्टिंग 30 सितंबर को होने वाली है, तो नहीं भैया, 30 सितंबर को इसकी लिस्टिंग नहीं होने वाली है, बस mining क्लोज की जाएगी। इसके बाद हमें जल्द ही जो इनका अपडेट देखने को मिलेगा, हमें जो है सारी criteria पता चलेगी, हमारा जो है पूरा डाटा मिल के आएगा कि क्या क्या हुआ है, फिर विड्रॉल हम लोग लगाएंगे तब जा कर के होगा। तो अभी आप लोगों को परेशान नहीं होना है, जैसा कि मैंने बताया कि अपना आप, अ, एक तरीके से कैलकुलेशन कर लेना। अगर आपको प्रॉफिट नज़र आ रही है कि आपका हो रहा है, क्योंकि लिस्टिंग प्राइस तो मैंने लगभग बता दिया हुआ है, तो प्रॉफिट हो रही है तो ton transaction कर लो, अदरवाइज आप भी समझो कि क्या करना है। बाकी यहाँ पर 0.5 ton transaction करना ही करना पड़ेगा, तभी आप एलिजिबल हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। अगर इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। Take care, bye.